हरे कृष्णा साथियों, हिंदी साहित्य के इतिहास के आधुनिक काल में जो भी हमारे टॉपिक्स चल रहे थे, जिसमें हमारा गद्य साहित्य हमने पढ़ा, उसके बाद हमने उसके कुछ राइटर्स पढ़े थे और एक एक करके उनकी रचनाएँ देख रहे थे। कुछ निजी कारणों की वजह से क्लास कंटिन्यू नहीं हो पा रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, लेकिन अब हमारी क्लास कंटिन्यू रहेगी क्योंकि अब प्रॉपर रूप से मैं भी ठीक हूँ और हमारी स्टडी भी अब प्रॉपर चलेगी। तो आगे का जो भी जितने राइटर बचे हैं वो हम देखते हैं। पहले वाले में हमने कुछ राइटर्स देखे थे, जहाँ राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद पढ़ा, लक्ष्मण सिंह पढ़ा और भी बहुत सारे राइटर पढ़े। अब आगे धीरे धीरे करके एक एक को पढ़ेंगे और उनकी एक एक की रचनाएं देखेंगे। यूजीसी नेट में बहुत सारे बच्चों ने पूछा है कि किसी ने प्रभात की बुक ली है, किसी ने प्रतियोगिता साहित्य ली है, किसी ने उपकार पब्लिकेशन लिया है। आप कोई भी बुक यूजीसी नेट की ले आइए, लेकिन अगर वो डिस्क्रिप्शन में है तो वो बहुत ज़्यादा बेटर है, क्योंकि एक आंसर निकालने के बाद जो तीन बचता है उसकी भी अगर व्याख्या आपके पास होगी तो फिर गलती के कोई चांसेस नहीं रहते हैं। तो किसी भी बुक को पढ़िए, लेकिन आप ध्यान रखिए कि पुराने अब तक के जितने भी आए हुए पेपर हैं उनको आपको पढ़ना है, ना कि उसकी डिटेल में जाना है। तो इस आधुनिक काल के साथ यूजीसी नेट की बुक को रेगुलर कर लीजिए, आपका आधुनिक काल बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। और एक बादल चारण जी हैं, उन्होंने कहा है कि मैडम आप काव्यशास्त्र शुरू करें तो पहले हमारा ये जो चल रहा है वो पूरा होगा, इसके बाद ही काव्यशास्त्र होगा, क्योंकि बीच में किसी चीज़ को छोड़ना समझदारी नहीं होती है। तो आप इसे पढ़ लीजिए, ज़्यादा नहीं है, चीज़ें आती जा रही है आपके सामने और होती जा रही है। तो आठ दस वीडियो में ये आपका ख़त्म हो जाएगा, फिर आपका काव्यशास्त्र ही बचेगा, तो उसके बाद हम पढ़ेंगे। अगला है राधाचरण गोस्वामी। क्या क्या लिखा इन्होंने? सुदामा नाटक, सती चंद्रावली, अमर सिंह राठौड़, तन मन धन गोसाई जी को अर्पण, बूढ़े मुँह मुहासे, लोग देखे तमाशे, ये इनका प्रहसन है। ठीक है, आगे आते हैं हमारे प्रताप नारायण मिश्र। इन्होंने लिखा है भारत दुर्दशा, है ना। देखो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था भारत दुर्दशा, एक भारत दुर्दशा तो लिखते हैं हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, और एक भारत दुर्दशा किसने लिखी है? प्रताप नारायण मिश्र ने, और सन कौन सा है? 1902। ठीक है, कंपेयर करके पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा याद रहेगा। हठी हम्मीर, गो संकट, कली प्रभाव। अगला है हमारा बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, जिसका आपके बारहवीं की अंतरा की बुक का पहला चैप्टर भी है। रामचंद्र शुक्ल बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन ने लिखा है, अगर आपने पढ़ा हो तो।
इन्होंने लिखा है भारत सौभाग्य, प्रयाग रामागमन, वारांगना रहस्य। अब आते हैं बालकृष्ण भट्ट, बहुत ही फ़ेमस रहे हैं। नल दमयंती स्वयंवर, वेणी संहार, कलिराज की सभा और शिक्षा दान। देखो रचनाएँ बहुत बोरिंग लगेगी, ठीक है, बोर नहीं होना है, मज़े लेके पढ़ना है, मस्त होके पढ़ना है और दस से आठ बार इनको बार बार पढ़ना है, तभी ये याद होगी, बाकी नहीं होगी। बाबू तोताराम, अब इनके बारे में देखते हैं। अलीगढ़ से प्रकाशित भारत बंधु का प्रकाशन किया, यानी अगर हमें पूछा जाता है कि भारत बंधु पत्रिका का प्रकाशन किसने किया, कहाँ से किया, तो बाबू तोताराम ने किया, अलीगढ़ से किया। एक दूसरी चीज़ निकल के आती है इनके लिए कि भाषा संवर्धनी सभा के संपादक कौन थे, वो भी बाबू तोताराम थे। और तीसरी चीज़, कीर्ति केतु नाटक के रचयिता बाबू तोताराम, ठीक है। अब देखिए आगे, इन्होंने इन्होंने किसने, बाबू तोताराम की ही बात हो रही है। इन्होंने एक अंग्रेजी नाटक, उसका नाम था केटो कृतांत, क्या नाम था उसका, केटो कृतांत, शीर्षक से हिंदी अनुवाद किया। आपको ऐसे याद करना है, एग्जाम में कैसे भी पूछा जा सकता है। केटो कृतांत पहले किसमें था, अंग्रेजी में, बाद में जो हिंदी में अनुवाद किया वो किसने किया, बाबू तोताराम ने। उक्त सभी नाटककारों का संबंध भारतेंदु युग से है, यानी इन सभी नाटककारों का जितना भी हमने देखा ऊपर, लक्ष्मण सिंह, शिव प्रसाद, बद्रीनारायण, बा-, बालकृष्ण भट्ट, जो भी हम तोताराम ये देख रहे हैं, तो इनका मोस्ट ऑफ जो संबंध है वो किससे है, भारतेंदु युग से है। अब देखिए द्विवेदी युग में <clears throat> नाटक के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य नहीं हुआ। अब जो द्विवेदी युग आया, जो महावीर प्रसाद द्विवेदी थे उस समय, इसे हम कौन सा कहते हैं, जागरण सुधार काल, जहाँ पर खड़ी बोली का प्रचलन ज़्यादा हुआ, वहाँ पर नाटक के क्षेत्र में कोई भी ऐसा उल्लेखनीय कार्य नहीं किया गया। माखनलाल चतुर्वेदी ने लिखा एक कृष्णार्जुन युद्ध, कब लिखा, 1918 में। तो माखनलाल चतुर्वेदी ने जो कृष्णार्जुन युद्ध लिखा, इस काल का एकमात्र उल्लेखनीय नाटक है। किस काल की बात हो रही है यहाँ, ये देखिए लिख रखा है यहाँ द्विवेदी, यानी वैसे तो द्विवेदी युग में नाटक के क्षेत्र में कोई भी उल्लेखनीय कार्य नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन जो हमारे माखनलाल चतुर्वेदी आते हैं उनका संबंध किस काल से है, सबसे पहली बात द्विवेदी युग से। एकमात्र इन्होंने कह सकते हैं कि ये वाला लिखा, कौन सा लिखा, कृष्णार्जुन युद्ध 1918, तो उसको हम नाटक कह सकते हैं, वो एक ही नाटक है। अगला आता है जयशंकर प्रसाद का आगमन हिंदी नाटक के लिए एक युगांतकारी घटना था। जयशंकर प्रसाद फेमस है नाटक के लिए। कविता के क्षेत्र में जिसे छायावाद काल कहा जाता है, नाटक के क्षेत्र में उसे हम क्या कहते हैं? प्रसाद युग कहते हैं। ये लाइन रट लेना, ठीक है। जयशंकर प्रसाद को हिंदी नाटकों का सम्राट और प्रसाद युग को हिंदी नाटक का स्वर्णकाल कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है और ऐसे के ऐसे याद होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ही फेमस राइटर है। प्रसाद जी ने भारतीय और पाश्चात्य नाट्य शैलियों में एक समन्वय स्थापित किया था, ठीक है ना। यानी भारतीय और पाश्चात्य, यानी विदेशी में, विदेशों में और हमारी भारतीय संस्कृति, इन दोनों को साथ लेकर उन्होंने एक जोड़ बिठाया था। प्रसाद जी के नाटक न सुखांत होते न दुखांत, अपितु कैसे होते हैं? प्रासादांत। अब परीक्षा में पूछा जाएगा, प्रश्न आएगा, पहली लाइन प्रसाद जी के नाटक न सुखांत होते हैं, दूसरी लाइन प्रसाद जी के नाटक न दुखांत होते हैं, तीसरी लाइन प्रसाद जी के नाटक प्रासादांत होते हैं, चौथी लाइन प्रसाद जी के नाटक सुखांत होते हैं, दुखांत होते हैं। अगर आपको अच्छे से लाइन याद है तो फिर हमारा चौथा रॉन्ग होगा, यानी सत्य और असत्य में ही पूछा जाएगा, इसीलिए आपको एक एक लाइन को अच्छे से पढ़ना है। नेक्स्ट आएगा, अब देखो इन्होंने तो नाटक तो लिख दिए, ना तो वो सुखांत थे ना दुखांत थे, कैसे थे? प्रसादांत थे, और प्रसाद युग भी कहा गया। अब देखिए इसमें क्या है, ये जो भी लिखा करते थे उसमें नायक यानी कि जो कैरेक्टर है, रोल अदा करने वाला, वो विजय होकर भी यानी उसकी जीत हो जाती थी, लेकिन फल का भोग नहीं करता था, ठीक है। ये मैंने कुछ पंक्तियां हैं जो शायद कॉलेज लेक्चरर के एग्ज़ाम में पूछी गई है, वहीं से लिखी है कि प्रथम नाटककार प्रसाद जिन्होंने, यानी हिंदी साहित्य में पहला नाटककार जयशंकर प्रसाद को माना गया, जिन्होंने अपने पात्रों को एक स्वतंत्र व्यक्तित्व प्रदान किया। यानी अगर आपसे पूछा जाता है कि साहित्य में नाटक के अंदर पात्रों को स्वतंत्र अभिव्यक्ति या स्वतंत्र व्यक्तित्व किसने प्रदान किया, तो वो पहला नाटककार होगा जयशंकर प्रसाद। और प्रसाद के सभी पात्रों में क्या पाई गई? गत्यात्मकता है, परिवर्तन की आकांक्षा है। अगला देखिए, प्रसाद जी के नाटकों में इतिहास और कल्पना का मणिकांचन संयोग पाया जाता है। ये लाइन ऐसे के ऐसे परीक्षाओं में आती है। इन्होंने अतीत की कथाओं को आधार बनाकर वर्तमान का चित्र प्रस्तुत किया। अतीत मतलब पुरानी कथाएं ली, हमने ऊपर जस्ट पढ़ा कि इन्होंने भारतीय और पाश्चात्य दोनों शैलियों को लिया, यानी पुरानी कथाओं को लिया अतीत में जो घटनाएँ हो चुकी है, उन्हें वर्तमान में घटित करके इन्होंने दिखाया। उनके नाटकों को इतिहास की पुनर्सर्जना कहा जाता है। Very very most important line. Jaishankar Prasad का प्रिय काल भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल गुप्त काल है, क्योंकि उन्होंने, इन्होंने स्कंद गुप्त चंद्रगुप्त ये सारे नाटक लिखे। प्रसाद जी के नाटक रंगमंच की कसौटी पर खरे नहीं उतरते हैं, ये नहीं ध्यान कर लेना। पूरा पेपर हाँ और नहीं का खेल है आरपीएससी में, जिसको ये हाँ और नहीं और सत्य और असत्य समझ आ गया, बस उसी की जीत होगी, क्योंकि हम प्रश्न ढंग से पढ़ेंगे, फिर हम ऑप्शन भी ढंग से पढ़ेंगे, तभी जाके हमारा कुछ कर पाएँगे। बाकी अगर आपने नहीं भूल, पढ़ना भूल गए तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। उनकी भाषा संस्कृत निष्ठ और कवित्वमयी है। मैं बार बार आपको इसीलिए कहती हूँ हाँ नहीं, सत्य असत्य। अगर आपको लगता है कि भाई मैम ऐसे ही कहती है तो एक बार जो अभी 2018 का पेपर हुआ है, जो कि 3 जनवरी 2020 को हुआ, जो पेपर मैंने दिया, उसके हिंदी को, हिंदी के पेपर को उठा के देखना, सारे प्रश्न आपको यही मिलेंगे, कौन सा तथ्य सही है, कौन सा नहीं है, कौन सा कथन सत्य है, कौन सा नहीं है, यही पूछेंगे बस उसमें, और कुछ भी नहीं पूछा गया हर एक प्रश्न के अंदर। अब देखिए इनकी कुछ रचनाएं हैं, रट लेना। जयशंकर प्रसाद हमारे हिंदी साहित्य में बहुत ज़्यादा ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इनकी रचनाओं को तो रट लेना, नहीं याद हो तो लिख लेना, कैसे भी कर लेना, पर रटनी तो पड़ेगी। सज्जन कल्याणी परिणय, करुणालय प्रायश्चित, राज्यश्री विशाख, अजात शत्रु कामना, जनमेजय का नागयज्ञ, ये भी बहुत फेमस है। स्कंदगुप्त एक गुट, चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी, ठीक है। अब देखो ये जो रचनाएं आई है, इन्हीं की हम थोड़ी थोड़ी डिटेल देखेंगे कि इनके अंदर है क्या। जैसे हमने यहाँ ऊपर देखा करुणालय, ठीक है, क्या है करुणालय? करुणालय को हिंदी का पहला गीति नाट्य माना जाता है, ठीक है। एक ऐसे ही राइटर आएंगे आगे हमारे लिए, उनका नाम होगा धर्मवीर भारती। उन्होंने लिखा है अंधा युग। तो जो धर्मवीर भारती ने भी जो अंधा युग लिखा है वो भी गीति नाट्य है। गीति नाट्य का मतलब क्या होता है? गाकर जो नाटक किया जाता है, जिस नाटक के अंदर गायन कला होती है, गायन शैली होती है, वो होता है गीति नाट्य, ठीक है। आगे देखो एक रचना एक गुट बहुत ही फेमस है। और कुछ विद्वान, अब देखो प्रश्न की प्रकृति, कुछ विद्वान है ना, सारों ने नहीं, जैसा प्रश्न पूछा जाएगा वैसा हमारा उत्तर होगा। परीक्षा में पूछा जाता है कुछ विद्वान तो हमें उसी के अकॉर्डिंग देना है, नहीं पूछा जा रहा है तो फिर अलग ही निकल के आएगा। तो कुछ विद्वान हिंदी की जो पहली एकांकी मानते हैं, देखो एकांकी अलग होता है और नाटक अलग होता है।
मैं आपको ये अच्छी तरह से बता देती हूँ, एकांकी और नाटक दोनों अलग होते हैं। अब आप पूछेंगे मैडम दोनों में क्या अंतर है? अभी आगे यही चीज़ें आती जाएगी। एक आपका पूरा वीडियो एकांकी पे होगा, एक पूरा वीडियो नाटक पे होगा। दोनों में डिफरेंस क्या है वो भी मैं आपको वहीं बताऊंगी। अभी अगर मैंने बताया तो होच पोच हो जाओगे आप। देखो, एक घूंट को कुछ विद्वान हिंदी की पहली एकांकी मानते हैं। अब ये वही कॉलेज लेक्चरर के एग्ज़ाम या फिर किसी सेट के एग्ज़ाम में आया हुआ पेपर होगा, जिसमें से लाइन होगी तो मैंने यहाँ उतारी है। नाटकों के माध्यम से सांस्कृतिक पुनरुत्थान का प्रयास किया। इनके नाटक रंगमंच व अभिनय नहीं है, यानी प्रसाद के नाटक अभिनय करने के लायक नहीं है बिल्कुल भी रंगमंच। आप देखो, स्कंदगुप्त क्या है? प्रसाद जी का एक सर्वश्रेष्ठ नाटक है। ध्रुव स्वामिनी को हिंदी का पहला ऐतिहासिक समस्यात्मक नाटक माना जाता है। कुछ आलोचक प्रसाद जी को अतीत के स्वर्ण युग में विचरण करने वाला या गड़े मुर्दे उखाड़ने वाला लेखक भी कहते हैं। अब है ऐतिहासिक नाटककार प्रेमचंद। देखो, किसने कही ये लाइन? कुछ आलोचक प्रसाद जी को अतीत के स्वर्ण युग में विचरण करने वाला या गड़े मुर्दे उखाड़ने वाला भी कहते हैं। अब गड़े मुर्दे उखाड़ने वाला क्यों कहा? क्योंकि इन्होंने सारी चीज़ें अतीत से ली, यानी पुराने अतीत को लेकर फिर इन्होंने क्या किया, उसे वर्तमान का रूप दिया, इसीलिए इनको क्या कहा, गड़े मुर्दे उखाड़ने वाला। तो ये है प्रेमचंद। अब है हरिकृष्ण प्रेमी, स्वर्ण विहार, पाताल विजय, प्रतिशोध, शिवा साधना। प्रेमी और प्रसाद दोनों ही ऐतिहासिक नाटककार हैं। प्रसाद का प्रिय काल गुप्त काल है, प्रेमी मुस्लिम काल है, ठीक है। लक्ष्मी नारायण मिश्र, अशोक संन्यासी, मुक्ति का रहस्य, सिंदूर की होली, राक्षस का मंदिर। संन्यासी नाटक की भूमिका में इन्होंने लिखा है कि इतिहास के गड़े मुर्दे उखाड़ने का काम इस युग के साहित्य में वांछनीय नहीं है, ठीक है, ये लिखा है। क्या लिखा है? संन्यासी नाटक की भूमिका में लक्ष्मी नारायण मिश्र ने ये लाइन लिखी है। मिश्र जी ने हिंदी नाटकों में नया प्रयोग किया। उनके नाटक तीन अंकों में विभाजित हैं, अंकों को दृश्यों में नहीं बांटा गया। देख लीजिए, सारा खेल हाँ और नहीं का है। हिंदी नाटक को नई दिशा और नई शक्ति देने वालों में प्रसाद के बाद लक्ष्मी नारायण मिश्र का स्थान प्रमुख है। यानी हिंदी नाटक को नई दिशा और नई शक्ति देने वालों में प्रसाद के बाद लक्ष्मी नारायण मिश्र का स्थान प्रमुख है, नगेंद्र कहते हैं। मुंशी प्रेमचंद, करबला संग्राम प्रेम की वेदी, ये देवी नहीं है, बहुत सारे बच्चे देवी पढ़ लेते हैं, देवी नहीं है।
उदय शंकर भट्ट, सिंध पतन विक्रमादित्य अम्बा मत्स्य, मत्स्यगंधा विश्वामित्र सगर विजय। ऐतिहासिक नाटक रचना में जो स्थान प्रसाद और प्रेमी जी का है, वही स्थान पौराणिक नाटक रचना में उदय शंकर भट्ट का है। और ऐसा कहने वाले कौन है हमारे? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। सुमित्रा नंदन पंत, ज्योत्सना, मैथिली शरणगुप्त, अनग तिलोत्तमा चंद्रहास। ठीक है, नाटकों की बात हो रही है। Very most important Jagdish Chandra Mathur. Konark Shardiya, पहला राजा दशरथ नंदन रघुकुल रीति। नेक्स्ट उपेंद्र नाथ अश्क, नाटक लिखे हैं जय पराजय छठा बेटा, कैद और उड़ान अंजो दीदी। अंजो दीदी इनकी प्रौढ़ नाट्य रचना है। उपेंद्र नाथ अश्क हिंदी के पहले नाटककार हैं जिन्होंने हिंदी नाटक को रोमांस के कटघरे से निकालकर आधुनिक भावबोध से जोड़ा। डॉक्टर नगेंद्र। लक्ष्मी नारायण लाल, समस्या नाटककार। अंधा कुआ, मादा कैक्टस, मिस्टर अभिमन्यु, तीन आँखों वाली मछली, सूखा सरोवर, कर्फ्यू रक्त कमल, कलंकी। ठीक है, देखो लक्ष्मी नारायण लाल ने रक्त कमल लिखा। ये रक्त की प्यास चतुरसेन शास्त्री का है जो हम पढ़ चुके हैं। अगला आता है मोहन राकेश, आषाढ़ का एक दिन, जो कि कालिदास के जीवन पर आधारित है। ऐसे ही परीक्षा में पूछा जाता है कि कालिदास के जीवन पर आधारित ऐसा कौन सा नाटक है जो कि मोहन राकेश ने लिखा, तो वो है आषाढ़ का एक दिन उन्नीस सौ अट्ठावन, लहरों के राजहंस उन्नीस सौ तिरसठ, आधे अधूरे उन्नीस सौ उनसत्तर। अब आते हैं हमारे सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, बकरी लड़ाई अब गरीबी हटाओ कल भात आएगा। ज्ञानदेव अग्निहोत्री, ये है इनका एक चर्चित नाटक शुतुरमुर्ग, ये शुतुरमुर्ग में शु ये वाला आएगा। सुरेंद्र वर्मा, इन्होंने लिखे हैं सुरेंद्र वर्मा ने द्रौपदी सेतुबंध, नायक खलनायक विदूषक, आठवां सर्ग, कैद हयात, छोटे सैयद बड़े सैयद, एक दुनी एक। अब आते हैं हमारे शंकर शेष, एक और द्रोणाचार्य, बहुत ज़्यादा फेमस है, खजुराहो का शिल्पी घरौंदा। फिर आते हैं Bhishma Sahni, very very most important, Hanush, Kabira Khada बाजार में माधवी। भीष्म साहनी को रट लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इन्होंने भारत पाकिस्तान पर भी लिखा है। यशपाल भीष्म साहनी, देखो यशपाल का झूठा सच आएगा, हम आगे पढ़ेंगे पर मेरे को याद आ गया, यहाँ बता देती हूँ, झूठा सच। और भीष्म साहनी का आता है एक तमस, ये दोनों भारत विभाजन पाकिस्तान की त्रासदी पर लिखे गए हैं। कौन सी विधा है, जब ये जहाँ आएगी वहाँ मैं बता दूँगी।
एक आते हैं हमारे दुष्यंत कुमार जी, बहुत ही फेमस है, इनको गज़ल प्रतिष्ठापक भी कहा जाता है है ना। इन्होंने लिखा है एक कंठ विष पाई। अब है मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस एक राइटर का नाम है, ध्यान रखिएगा। यूँ तो मुद्रा राक्षस रचनाएं भी है जो लिखी है लोगों ने, पर यहाँ पर मुद्रा राक्षस स्वयं राइटर है, हो सकता है इनकी उपाधि हो किसी की। तिल चट्टा तेंदुआ मरजीवा योर्स फेथफुली। नेक्स्ट आएगा सुदर्शन मजीठिया। सुदर्शन मजीठिया ने क्या क्या लिखा? चौराहा। क्या है ये? हिंदी का पहला नुक्कड़ नाटक। तो अगर आपसे पूछा जाता है हिंदी का पहला नुक्कड़ नाटक लिखने वाला व्यक्ति कौन है? सुदर्शन मजीठिया है। क्या लिखा? चौराहा। अमृतलाल नागर, चढ़त न दूजो रंग, सुदा सूरदास के जीवन पर आधारित। यानी देखो हमने ऊपर पढ़ा था कि अभी देखो हमने यहाँ पढ़ा आषाढ़ का एक दिन तो कालिदास के जीवन पर आधारित, ठीक है, ये लिखा मोहन राकेश ने। अब हम यहाँ पढ़ रहे हैं चढ़त न दूजो रंग, ये सूरदास के जीवन पर आधारित है जो अमृतलाल नागर ने लिखा है। अब आगे देखो प्रभाकर श्रोत्रिय, इला साच कहूँ तो फिर से जहाँ पना है, ये इनके नाटक। नरेंद्र मोहन, कहत कबीर सुनो भई साधु, और मिस्टर जिन्ना। मृदुला गर्ग ने क्या लिखा? जादू का कालीन तीन कैद। मृणाल पांडे क्या लिखते हैं? जो राम रचि राखा मुक्ति कथा चोर निकल कर भागा। मन्नू भंडारी फेमस है, बिना दीवारों का घर, ये मन्नू भंडारी ने लिखा, ठीक है। तो ये राइटर्स हैं जिन्होंने नाटक लिखे हैं, ये श्रृंखला आती रहेगी, हम आलोचना पढ़ेंगे, संस्मरण पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे। पीडीएफ में टेलीग्राम पे जल्दी ही भेज दूंगी ताकि आपको दिन में बार बार रिवीजन का मौका मिल जाए। क्लास कंटिन्यू रहेगी, मेरी कोशिश यही रहती है, पर बहुत ज़्यादा ही परिस्थिति इस बार गड़बड़ हो गई थी, इस वजह से नहीं हो पाई। और मैं इस ये वीडियो तो आपके पास आ ही रहा है, इसके बाद मैं आपके सामने एक बहुत ही शानदार वीडियो लेकर आने वाली हूँ, बट वो सरप्राइज़ है, शायद उसको देखकर आपके अंदर एक सीट पाने की ललक जग जाए, जच मतलब जग जाए, तो उस वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। अगर मैं लाइव आ पाई तो मैं लाइव आऊँगी, तो जल्दी से मुझसे जुड़ जाइएगा, क्योंकि अभी तक मैं कभी लाइव आई नहीं हूँ, कोशिश करूँगी तो आप जल्दी से कनेक्ट करिएगा और लाइव आते ही जल्दी से शेयर करिएगा। लेकिन अगर लाइव नहीं आ पाई तो मैं एक वीडियो एक बहुत अच्छा आने वाला है, शायद आपके अंदर एक ताजगी और स्फूर्ति लाने वाला है, तो वेट कीजिए इस एक नए वीडियो का। राधे राधे, हरे कृष्णा।